मेरे सबी किसान भाईयों को नमस्कार मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूँ मैं अनाज के इस ओफिशल यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे मेगमणी कंपनी की रेर स्टार दवाई के बारे में जियां दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी देंगे कि इस दवाई को आपको कौन-कौन सी फसल में उप्योग में लेना है इसके टेकनिकल नाम के बारे में जानकारी देंगे और साथ इसाथ में इसकी डोज के बारे में भी बताएंगे और इस वीडि वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज्यादा जानकारी के लिए अंत तक हमारे साथ में बने रहिए आए दोस्तों शुरुआत करते हैं वीडियो की कि जो रेर स्टार दवाई है इसका मुख्य रूप से उप्योग आप धान, कपास, गन्ना, सोयाबीन, मिर्ची, आदी तमाम सब्जियो वर्गी फसलों में कर सकते हैं ये एक कीटनाशक प्रवर्ती की दवाई है तो जिस भी फसल में ज्यादा गहरे कीट, ज्यादा बड़ी लटे या ज्यादा मूटी गंडारे लगती हैं उन सभी फसलों में आप इस दवाई का उप्योग बहुत अच्छे धंग के लिए कर सकते हैं और अगर हम बात करें इसके टेकनिकल नाम की तो दोस्तों बाइफेन तरीं 10% EC इसका टेकनिकल नाम है और अगर हम बात करें इसके डोस की तो दोस्तों ये स्लाइट आप ध्यान से देखिए कि धान 200 ml एकड मिर्च में भी 500 ml पर एकड कपास में 300 ml पर एकड सोयबीन में 300 ml पर एकड गंणा में 400 ml पर एकड एक एकड में दोस्तों जो 15 लीटर के spread tank होता है हमारे आपको एक एकड के लिए 10 spread tank का उपयोग करना है और अगर मैं एक spread tank के साब से आपको dose बताऊं तो जहां पर 200 ml फर एकड लिखा है वहां पर आपको 25 ml पर टैंक डालनी है तो आपको ये विशेश ध्यान रखना है कि एक एकड में हमें कम से कम 10 spray tank का इस्तमाल जरूर करना चाहिए जो हमारे हाथ के जो हमारे कंदे पे रखकर हम हाथ से spray करते हैं 15 लिटर का spray tank जो होता है वो आपको 10 tank जरूर करने चाहिए और अगर हम आगे बात करें महतुपून बातों की तो दोस्तों ये स्लाइड आप और से देखिए वालवर्म सफेद मक्ही स्ट्रैम बॉरर लीफ फोल्डर ग्रीन लीफ फोल्डर दीमक एफिड जैसिड प्लांट हो पर आदी तमाम कीटों को कंट्रोल करता है खतम करता है इस्प्रे होने के बाद पूरी तरीके से वह नश्ट हो जाते हैं और 10 से 15 दिन तक आने भी नहीं देता है हवाओं के अधिक चलने पर इस्प्रे स्प्रेख करने से बचना है क्योंकि वह दवाई वेस्ट हो जाती है और इधर उदर हवा के माध्यम से बिखड जाती है अधिक तापमान होने की दर्शा में शाम के समय इस्प्रेख करें दोस्तों मैं हर वीडियो में आपको बोलता हूं कि जब भी आप दवाई का इस्प्रे हो फंजी साइडो या कोई साभी जाइम ही क्यों नहों आपको सुभे या शाम के समय ही स्प्रे करना चाहिए अधिक तापमान में स्प्रे नहीं करना चाहिए उचित नमी में ही स्प्रे करना है उचित नमी सुभे और शाम के वक्त ही रहती है और अगर हम बात करें इसका इ इल्ली, सुंडी, फल छेदक, मक्की, लाल कद्दू बीटल, तना छेदक, फल छेदक, गुलाबी सुंडी जैसे कीटों को कंट्रोल करता है। और आप जैसे ही इसको स्प्रे करेंगे, ये तुरंत अपना काम 12-48 घंटे के भीतर भीतर दिखाना शुरू कर देगी। बहुत इस जबर्दस दवाई है दोस्तों, रेर स्टार इसको आप अन्य किसी फंजी साइड या जाइन के साथ मिलाकर भी कर सकते हैं, कोई साइड इफ दोस्तों, कोई भी हम दवाई करते हैं, सावधानी रखना बेहस जरूरी है, सबसे पहली बात तो, ये बहुत ही जहरीले पदार्त होते हैं, इन सब दवाईयों को, बच्चों की पहुंच से हमें दूर रखना है, जब भी आप बॉटल का उप्योग करें, तो बॉटल को अ हमें कभी भी इस्प्रे करने नहीं जाना है, घर से अच्छा खाना खाकरी हमें इस्प्रे करने जाना है, और जब भी हम इन बॉटल का पूरा उप्योग कर लें, मतलब इनको खतम कर लें, तो जो खाली बॉटल बसती हैं, उसको वही नश्ट करके जमीन में गाड कर चले आ आने वाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे शोगुन पंच दवाई के बारे में जियां दोस्तों मेगमनी कंपनी का ही एक प्रडक्ट है और इसके बारे में पूरी तरह से विस्तार से हम वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी देंगे तो दोस्तों मेरी फिर से जरूर प्रेस करिए दोस्तों ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आपको notification के मध्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे दोस्तों नमस्कार